हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज हम डिस्कस करेंगे HPGK के top 100 plus most important question जो मैंने आपको आगामी HPU B.Ed Entrance 2023 के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HPU B.Ed Entrance 2023 की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहाँ पर आपको HPU B.Ed Entrance के रिलेटेड 85 प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी, सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको वहाँ देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो, Instagram आईडी का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले हम एक हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल के बारे में डिस्कस करेंगे क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है। तो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू है, ये आपको पता होगा। और हिमाचल प्रदेश के जो राज्यपाल है, गवर्नर है, वो कौन है? वो शिव प्रताप शुक्ल हैं, ये आपने याद याद रखना है। शिव प्रताप शुक्ल जो हैं वो हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल हैं। क्यों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। चीफ मिनिस्टर कौन है? श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू हैं। अब उनके पास कौन कौन से विभाग हैं ये भी हम डिस्कस कर लेते हैं। मुख्यमंत्री के पास पर्यटन विभाग, वन विभाग, वन विभाग, शहरी विकास, नगर एवं नियोजन योजना, कार्मिक विभाग, सहकारिता विभाग जो है वो मुकेश अग्निहोत्री जी के पास है। अब सैनिक कल्याण, सूचना और प्रौद्योगिकी, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, मत्स्य पालन, वित्त, गृह और सामान्य प्रशासन विभाग जो है वो मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी के पास है। तो हिमाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? श्री शिव प्रताप शुक्ल हैं। मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू है। उप मुख्यमंत्री कौन है? ये आपने याद रखना है। हिमाचल प्रदेश के डिप्टी चीफ मिनिस्टर कौन है? उप मुख्यमंत्री श्री मुकेश अग्निहोत्री हैं, ये आपने याद रखना है। और उसके बाद बात करते हैं उप मुख्यमंत्री के बारे में। तो हिमाचल प्रदेश के प्रथम उप मुख्यमंत्री कौन है? श्री मुकेश अग्निहोत्री हैं। उनके पास कौन कौन से विभाग हैं? जल शक्ति विभाग, परिवहन विभाग और भाषा एवं संस्कृति विभाग भी उनके पास है। और सहकारिता विभाग जो है वो हाल ही में इनके पास इनको दिया गया है मुकेश अग्निहोत्री को। तो ये हिमाचल प्रदेश के प्रथम उप मुख्यमंत्री हैं, ये आपने याद रखना है। उसके बाद बात करते हैं कर्नल धनीराम शांडिल जी जो हिमाचल प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री हैं, ये आपको पता होगा। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री जो है, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग भी इनके पास है, श्रम और रोजगार विभाग भी इनके पास है। श्री चंद्र कुमार जी कृषि और पशुपालन मंत्री हैं हिमाचल प्रदेश के। हर्षवर्धन, श्री हर्षवर्धन जो है उद्योग, संसदीय कार्य और आयुष मंत्रालय इनके पास है, ये आपको पता है, आयुष मंत्री हैं। श्री जगत नेगी जो है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ये राजस्व, बागवानी और जनजातीय विकास मंत्री हैं हिमाचल प्रदेश के। श्री रोहित ठाकुर जो हैं वो शिक्षा मंत्री हैं, ये आपको पता होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है। श्री अनिरुद्ध सिंह जो हैं वो ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री हैं हिमाचल प्रदेश के, ये आपने याद रखना है। उसी तरह श्री विक्रमादित्य सिंह श्री विक्रमादित्य सिंह जो हैं वो लोक निर्माण विभाग पीडब्ल्यूडी मंत्री हैं। युवा सेवाएं और खेल विभाग भी इनके पास है, ये आपने याद रखना है। ये तो हमने कर ली हिमाचल प्रदेश कैबिनेट के बारे में डिस्कस, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू हैं। गवर्नर कौन है? राज्यपाल श्री शिव प्रताप शुक्ल हैं। 2022 के चुनाव में आपको पता होगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 40 सीटें जीती थी, जबकि भारतीय सॉरी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 40 सीटें जीती थी और भारतीय जनता पार्टी ने 25 सीटें जीती थी। ये आपने याद रखना है। चौदहवीं विधानसभा दो हज़ार के चुनाव हुए थे 2022 में। और इसमें यहाँ क्वेश्चन एक और पूछ सकते हैं, आपने नोट डाउन करना है, हिमाचल प्रदेश विधानसभा के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? वो कुलदीप सिंह पठानिया है। ये भी पूछ लिया जाता है विधानसभा अध्यक्ष कौन है? कुलदीप सिंह पठानिया है। अब चलते हैं फ्रेंड्स, हम ये तो हमने डिस्कस के लिए मंत्रिमंडल के बारे में। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं, टॉप हंड्रेड प्लस आपको क्वेश्चन ये देखने को मिलेंगे। शॉर्ट फॉर्म में नोट्स भी आपने जरूर बना लेने हैं। सबसे पहले बात करते हैं रोंग टोंग हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो रोंग टोंग हाइड्रो प्रोजेक्ट जो है वो हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि शोंग टोंग, जब बात शोंग टोंग की आएगी तो शोंग टोंग जो है वो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है, ये आपने याद रखना है। रोंग टोंग कहाँ पर है? रोंग टोंग जो है वो आपका लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। तो रोंग टोंग जल विद्युत परियोजना जो है वो आपका आपकी लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है, ये आपने नोट डाउन करना है। जबकि शोंग टोंग अगर आपसे पूछा जाए तो शोंग टोंग जो है वो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना की जो कैपेसिटी है वो कितनी है? टू टू पॉइंट ज़ीरो है, ये आपने याद रखना है। उसी तरह शोंगटोंग की बात करते हैं, शोंगटोंग जल विद्युत परियोजना जो है और शोंगटोंग जो है वो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है, सतलुज नदी पर है, 402 मेगावाट उसकी कैपेसिटी है, तो ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हिमाचल प्रदेश का झांझर नृत्य किस जिले से संबंधित है? मैंने क्वेश्चन कई बार डिस्कस किया है, तो आपको बताइए चंबा डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उसी तरह शान और शाबू जो लोक नृत्य हैं वो लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट के हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। जूरी जो है वो सिरमौर डिस्ट्रिक्ट का लोक नृत्य है, ये आपने याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हिमाचल प्रदेश के वित्त मंत्री कौन है? तो फ्रेंड्स आपको पता है इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन में नहीं है, क्योंकि ये ओल्ड प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो सुखविंदर सिंह सुक्खू है। अभी हमने वीडियो को स्टार्टिंग में डिस्कस किया कि चीफ मिनिस्टर के पास कौन कौन से विभाग है, तो फाइनेंस डिपार्टमेंट जो है, वित्त विभाग जो है वो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के पास ही है। तो सुखविंदर सिंह सुक्खू जो है वो इस हिमाचल प्रदेश के वित्त मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भारत के कौन से राज्य हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बांटते हैं? <clears throat> तो किसके साथ, किस स्टेट्स की सीमा जो है वो आपकी हिमाचल प्रदेश के साथ लगती है? तो उस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, जम्मू एंड कश्मीर, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की जो सीमा है वो हिमाचल प्रदेश के साथ लगती है। इसमें जे एंड के जो है, जम्मू कश्मीर जो है वो अब यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है। तो कौन कौन से स्टेट्स और यूटी की जो सीमा है वो हिमाचल प्रदेश के साथ लगती है? जे एंड के हो गया, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड। अगले प्रश्न में चलते हैं, हिमाचल प्रदेश के राज्य पुष्प का नाम बताइए। तो गुलाबी बुरांस जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ये हिमाचल प्रदेश का स्टेट फ्लावर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो प्रथम राज्यपाल तो एस चक्रवर्ती थे, ये आपको पता होगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। हिमाचल प्रदेश के प्रथम चीफ मिनिस्टर जो थे, मुख्यमंत्री कौन थे? डॉक्टर यशवंत सिंह परमार थे। और दूसरे दूसरे मुख्यमंत्री कौन थे? दूसरे मुख्यमंत्री श्री ठाकुर रामलाल थे, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, गेफांग ग्लेशियर कहाँ पर है? तो गेफांग ग्लेशियर जो है वो आपका लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। गेफांग ग्लेशियर को लाहौल का मणिमहेश भी कहा जाता है, ये भी आपने नोट डाउन कर लेना कर लेना है, क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाता है कि लाहौल का मणिमहेश किसे कहा जाता है, तो गेफांग ग्लेशियर को कहा जाता है। ग्लेशियर को स्थानीय भाषा में शिगड़ी कहा जाता है। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर जो है वो बड़ा शिगड़ी है, जो 25 किलोमीटर लंबा है, लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है, ये आपने याद रखना है। दुदोन और पार्वती ग्लेशियर जो है वो डिस्ट्रिक्ट की कुल्लू में है, ये भी आपने याद रखना है। तो गेफांग ग्लेशियर जो है वो आपका लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है, इसे लाहौल का मणिमहेश भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कोट कोटखाई को किस वर्ष ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया था? तो अठारह सौ में मिलाया गया था। कोटखाई आपको पता है डिस्ट्रिक्ट शिमला में ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, पहाड़ी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? तो आपको पता है ये टांकरी लिपि में लिखी जाती है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, किस व्यक्ति ने अठारह में शिमला को गर्मियों की राजधानी बना दिया था? तो आपको पता है जॉन लॉरेंस जो है, जॉन लॉरेंस जो है इन्होंने अठारह में, यहाँ पे मिसप्रिंट है, अठारह में शिमला को गर्मियों की राजधानी बना दिया था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जनसंख्या घनत्व जो है वो सबसे ज़्यादा है? तो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो सबसे अधिक है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, चिनाब नदी का जो उद्गम स्थान स्थान स्थल है वो कहाँ कहाँ से इसका उद्गम स्थान होता है चिनाब नदी का? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, बारालाचा दर्रा जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। आपको पता है चिनाब नदी का जो वैदिक नाम है वो अस्कनी है, संस्कृत नाम चंद्रभागा है। चंद्रा और भागा नदियाँ जब तांडी नामक स्थान पर मिलती हैं तो उसके बाद वो चिनाब कहलाती हैं। ब्यास नदी का वैदिक नाम अर्जकिया है, संस्कृत नाम विपाशा है। रावी का वैदिक नाम पुरुषणी है, संस्कृत नाम इरावती है। सतलुज का वैदिक नाम शतुद्री है, संस्कृत नाम शतद्रु है। यमुना का वैदिक नाम कालिंदी है, ये आपको पता होगा। तो चिनाब नदी का जो उद्गम स्थान है वो कहाँ से है? वो बारालाचा दर्रा से है। चंद्रा और भागा नदियाँ जो है वो तांडी नामक स्थान पर जब मिलती हैं तो उसके बाद वो चिनाब कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, जन विश्वास के अनुसार शतुद्रु नदी को मानसरोवर झील से हिमाचल प्रदेश में लाने का श्रेय किसे जाता है?
तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, बाणासुर जो है। तो क्वेश्चन में बोला गया कि जो सतलुज नदी है, सतलुज नदी को मानसरोवर झील से हिमाचल प्रदेश में कौन लाया था जन विश्वास के अनुसार? तो हिमाचल प्रदेश में लाने का जो श्रेय है वो किसे जाता है? वो बाणासुर को जाता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। गिरी और पब्बर जो है वो निम्नलिखित में से कौन सी नदी की सहायक नदियां हैं? तो गिरी और पब्बर जो है वो आपको पता है यमुना की सहायक नदियां हैं। यमुना यमुना का वैदिक नाम कालिंदी है। और कौन कौन सी इसकी सहायक नदियां हैं? जैसे टोंस होगी, आंध्र होगी, बाता होगी, जलाल होगी, ये भी यमुना की सहायक नदियां हैं। रावी की सहायक नदियां कौन कौन सी हैं? बांदल, सिउल, वैरा, तांतगिरी, चिड़चंद नाला हो गया। सतलुज की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। बसपा, स्पीति, नोगली, स्वां होगी। उसी तरह ब्यास की कौन सी सहायक नदियाँ हैं? पार्वती, उहल, हुरला, सैंज, सुकेती, लूनी, बाणगंगा, विनवा, चक्की, न्यूगल, गज, डहर और मानखंड जो है वो ब्यास की सहायक नदियाँ हैं। उसी तरह बात करते हैं चिनाब की जो सहायक नदियाँ हैं वो मियार नाला होगी, सेंचर नाला होगी। तो गिरी और पब्बर जो है वो किसकी सहायक नदियाँ हैं? वो यमुना की सहायक नदियाँ हैं। हिमाचल प्रदेश में पांच प्रमुख नदियाँ हैं। इनमें इनमें जो सबसे बड़ी नदी है, सबसे लंबी नदी जो है वो सतलुज है। अगर सबसे बड़ी नदी पूछा जाए जल घनत्व के अनुसार तो चिनाब सबसे बड़ी नदी है। उसी तरह सबसे छोटी नदी जो है वो यमुना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस जिले में चंद्रताल झील स्थित है? तो चंद्रताल झील आपको पता है डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उसी तरह दीपकताल झील जो है वो भी लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। सूरजताल झील जो है वो भी लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। यहाँ पे चंद्रताल पूछा है, चंद्रताल झील आपकी लाहौल स्पीति में है। अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि चंद्रनाहन झील, चंद्रनाहन झील पूछा जाता है तो वो डिस्ट्रिक्ट शिमला में है। अगले प्रश्न में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में पशु चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो वो पालमपुर डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी मानव निर्मित कृत्रिम झील है? तो गोविंद सागर जो झील है वो मानव निर्मित कृत्रिम झील है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। किस डिस्ट्रिक्ट में है? बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में है। हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है, मानव निर्मित झील है। नाको झील किन्नौर में है, परासर झील मंडी में है, चंद्रताल झील लाहौल स्पीति में है। अगले प्रश्न में चलते हैं। वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका श्री शिव प्रताप शुक्ल होगा। ऑप्शन में नहीं है क्योंकि ये प्रीवियस ईयर में के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे गए थे। तो हिमाचल प्रदेश के जो वर्तमान राज्यपाल हैं, गवर्नर हैं, वो श्री शिव प्रताप शुक्ल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। इसमें बोला गया निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा जो है वो बेमेल है? तो आपने बताना है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है अल्पाइन चारागाह जो है ये जो जोड़ा है वो बेमेल है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उसी तरह एम्स जो है, अगर आपसे पूछा जाए कि एम्स कहाँ पर है, एम्स जो है वो कहाँ पर है? वो बिलासपुर में है, ये आपको पता होगा। ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बिला हिमाचल प्रदेश में एम्स कहाँ है? All Indian Institute of Medical Science जो है एम्स बिलासपुर में है। विश्व प्रसिद्ध रुमाल चंबा का है, छोटी काशी मंडी को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ये जो ये जो कॉलम होगा वो आपका बेमेल है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। हिमाचल प्रदेश में एम्स कहाँ पर है? एम्स बिलासपुर में है। एम्स की full form All Indian All India Institute of Medical Science होती है। अगले प्रश्न में चलते हैं। जिला ऊना और हमीरपुर में निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियाँ पाई जाती हैं? तो आपकी शिवालिक की पहाड़ियाँ पाई जाती है हमीरपुर और ऊना डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हिमाचल प्रदेश का जो राज्य पशु है निम्नलिखित में से कौन है? तो हिमाचल प्रदेश का जो राज्य पशु है वो आपका बर्फानी तेंदुआ है, स्नो लेपर्ड है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सिंबलवाड़ा नेशनल पार्क किस जिला में स्थित है? तो सिंबलवाड़ा आपको पता है ये डिस्ट्रिक्ट सिरमौर है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। सबसे छोटा ये नेशनल पार्क है, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, बिरोजे से तारपीन का तेल निकालने के लिए बिरोजे के कारखाने निम्नलिखित में से किन स्थानों पर स्थित हैं? तो ये आपको पता है बिलासपुर में है और सिरमौर के नाहन में है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। हिमाचल प्रदेश में बिरोजे से तारपीन का तेल निकालने के लिए बिरोजे के जो कारखाने हैं वो बिलासपुर और नाहन में हैं। अगले प्रश्न में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में अधिकतर जो वर्षा होती है वो डैश से होती है, तो किससे होती है? वो दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में मानसून वर्षा किस महीनों, किन महीनों में होती है? तो जून से सितंबर के बीच होती है, ये आपको पता होगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन सा पेड़ चारे के लिए उपयुक्त माना जाता है? तो बियूल जो है वो आपका चारे के लिए उपयुक्त माना जाता है। तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है ये प्रीवियस एचपी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे गए थे, वहाँ से क्वेश्चन रिपीट भी हो सकते हैं क्योंकि इनका जो लेवल है वो HPU B.Ed. Entrance का लेवल और इन प्रीवियस जो एग्ज़ाम हुए थे उनका जो हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं इनका जो लेवल है वो सेम ही है। तो अभी मैं आपके लिए आज हंड्रेड प्लस जी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाया हूँ, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी एग्ज़ाम में। उसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का जो राज्य वृक्ष है वो कौन सा है? तो आपको पता है देवदार जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ये हिमाचल प्रदेश का राज्य वृक्ष है। अगले प्रश्न में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वराज स्वरोजगार योजना जो थी वो कब शुरू की गई थी? तो वो नाइनटीन नाइन्टी नाइन में, उन्नीस सौ निन्यानवे में हिमाचल प्रदेश में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोज योजना जो थी वो शुरू की गई थी। अगले प्रश्न में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में नेहरू कुंड जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो नेहरू कुंड मनाली में है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में पड़ता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो लोकसभा की चार सीटें हैं। राज्यसभा की अगर पूछा जाता है तो राज्यसभा की तीन सीटें हैं। विधानसभा की कितनी है? विधानसभा की अड़सठ सीटें हैं, ये आपने याद रखना है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि हिमाचल प्रदेश से संसद के लिए कुल कितने सदस्य चुने जाते हैं, तो कुल जो संसद के लिए सदस्य चुने जाते हैं वो सात चुने जाते हैं, चार लोकसभा के और तीन राज्यसभा के।
अगले प्रश्न में चलते हैं, पहाड़ी गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो बाबा कांशी राम जी को पहाड़ी गांधी के नाम से जाना जाता था। पहाड़ी गांधी की जो संज्ञा थी वो उनके पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दी थी। पहाड़ी बुलबुल जो थी वो संज्ञा उन्हें सरोजनी नायडू द्वारा दी गई थी। अगले प्रश्न में चलते हैं, शिमला हवाई अड्डा किस स्थान पर है? तो जब्बरहट्टी में है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और कौन कौन से हिमाचल प्रदेश के हवाई अड्डे हैं? गग्गल हवाई अड्डा डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है, भुंतर हवाई अड्डा जो है वो डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है, जब्बरहट्टी जो है वो आपका शिमला डिस्ट्रिक्ट में है। अगले प्रश्न में चलते हैं, चंबा का लक्ष्मी नारायण मंदिर किसने बनवाया था? तो ये साहिल वर्मन ने बनाया था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। कुल ये छह मंदिरों का समूह है, ये भी आपने नोट डाउन कर लेना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, राज्यसभा की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? उपराष्ट्रपति करता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उपराष्ट्रपति कौन है प्रेजेंट में? श्री जगदीप धनखड़ है। प्रेसिडेंट कौन है? श्रीमती द्रौपदी मुर्मू है। ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, एनएसएस नेशनल सर्विस स्कीम की जो शुरुआत थी वो किस वर्ष हुई थी? वो उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? विटामिन डी प्राप्त होता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, कोपड़ा झरना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो आपको पता है कोपड़ा जो झरना है वो आपका डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। ऑप्शन नंबर बी ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, भाई दो ना पाई हिमाचल प्रदेश में किस आंदोलन का नारा था? तो ये आपका पजोता आंदोलन का नारा था। कब हुआ था पजोता आंदोलन? उन्नीस सौ बतालीस में हुआ था। तो भाई दो ना पाई जो था वो हिमाचल प्रदेश में पजोता आंदोलन का ये नारा था। अगले प्रश्न में चलते हैं, Himachal Himalayan hill states regional council की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में हुई थी। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, निम्न में से कौन सा हिमाचल प्रदेश का पांचवा जिला बना था? तो बिलासपुर जो था वो हिमाचल प्रदेश का पांचवा जिला बना था। कब बना था? एक जुलाई उन्नीस सौ चौवन को, फर्स्ट जुलाई 1954 को हिमाचल प्रदेश का ये पांचवा जिला बना था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? तो हिमाचल प्रदेश के जो मुख्य सचिव थे, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन में नहीं है, नन ऑफ these इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। हिमाचल प्रदेश के जो प्रथम मुख्य सचिव थे वो आपने नोट डाउन कर लेना है, के एल मेहता जो थे, के एल मेहता जो थे वो हिमाचल प्रदेश के प्रथम चीफ सेक्रेटरी थे, प्रथम मुख्य सचिव थे। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, हिमाचल प्रदेश निजी शैक्षणिक संस्थान जो है नियमन आयोग जो था वो अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित हुआ था? तो ये वर्ष 2010 में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, दून घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? दून घाटी आपकी सोलन डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि क्यारदा दून घाटी जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में है, वो क्यारदा दून जो घाटी है वो डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में है। दून घाटी जो है वो आपकी सोलन डिस्ट्रिक्ट में है। अगले प्रश्न में चलते हैं, कुंत वियोग झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो कुंत वियोग झील जो है वो मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि सात झीलों का जो समूह है वो किसे कहा जाता है, तो सात झीलों का समूह जो है वो लामा झील को कहा जाता है, डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। सात सरोवरों का जो समूह है, सात सरोवरों का समूह अगर आपसे पूछा जाता है तो वो चंद्रनाहन झील को कहा जाता है, डिस्ट्रिक्ट शिमला में है वो, ये आपने याद रखना है।
उसी तरह गडासरू झील जो है चंबा डिस्ट्रिक्ट में है, मणिमहेश झील जो है वो भी चंबा डिस्ट्रिक्ट में है, ये भी आपने याद रखना है। महाकाली झील जो है वो भी चंबा डिस्ट्रिक्ट में है, करेरी झील कांगड़ा में है, नाको झील आपकी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट झील है। रिवालसर झील, पराशर झील होगी, ये भी मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। कुमारवाह झील जो है वो भी आपकी मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि हिमाचल प्रदेश में लघु उद्योगों की सबसे कम संख्या जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो किन्नौर में है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सबसे ज़्यादा अगर पूछा जाता है तो वो सोलन डिस्ट्रिक्ट में है। अगले प्रश्न में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी हिमाचल प्रदेश में सबसे ऊंची जल विद्युत परियोजना है? तो सबसे ऊंची जो जल विद्युत परियोजना है वो रोंगटोंग है। अभी हमने डिस्कस किया किस डिस्ट्रिक्ट में है, लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। अगले प्रश्न में चलते हैं। कुक्ती दर्रा भरमौर को किससे जोड़ता है? तो भरमौर को ये लाहौल से जोड़ता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। चंबा और लाहौल के बीच में है, भरमौर को ये लाहौल स्पीति से जोड़ता है। अगले प्रश्न में चलते हैं। शीती धार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो शीती धार आपकी डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। चंबा में रंग महल का जो शिलान्यास था वो किसने किया था? वो राजा उमेद सिंह ने किया था। हिमाचल प्रदेश में जनमंच कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था? ये तीन जून 2018 को हुआ था। बीजेपी गवर्नमेंट ने, बीजेपी की जब सरकार थी तब ये चलाया गया था बीजेपी द्वारा जनमंच जो कार्यक्रम था। अभी फिलहाल ये बंद ही है, अभी कोई जनमंच कार्यक्रम नहीं ऑर्गेनाइज हो रहा है क्योंकि ये बीजेपी सरकार ने ये शुरू किया था। तो तीन जून 2018 को हिमाचल प्रदेश में जनमंच कार्यक्रम जो था वो शुरू किया गया था। अगले प्रश्न में चलते हैं। उदयपुर का पुराना नाम क्या था? तो उदयपुर का जो पुराना नाम था वो मरिकुल था, ये आपने नोट डाउन कर लेना है। उसी तरह भरमौर का प्राचीन नाम ब्रह्मपुर था, बैजनाथ का प्राचीन नाम गिरग्राम था, नूरपुर का प्राचीन नाम धमेरी था, किन्नौर का प्राचीन नाम चीनी था, ऊना का प्राचीन प्राचीन नाम पुराना नाम जसवां था। उसी तरह क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, सुंदरनगर का प्राचीन नाम वानेद था, नालागढ़ का प्राचीन नाम हिंदूर था। ये कुछ इंपॉर्टेंट नेम्स हैं, तो जो ओल्ड नेम्स है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये आपने नोट डाउन कर लेने हैं। तो उदयपुर का जो पुराना नाम था वो क्या था? वो मरिकुल था। अगला प्रश्न है, दरन घाटी अभ्यारण्य जो है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये डिस्ट्रिक्ट शिमला में है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यकाल में किस नदी को पुरुषणी के नाम से जाना जाता है? तो ये आपको पता है रावी नदी को पुरुषणी के नाम से जाना जाता था। अगले प्रश्न में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा अधिनियम किस वर्ष में लागू किया गया था? तो ये वर्ष उन्नीस सौ वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में ये लागू किया गया था। ऑप्शन नंबर ए सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में युद्ध संग्रहालय जो है, वार मेमोरियल जो है वो किस कहाँ पर है? तो धर्मशाला में है, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। कामरूनाग झील मंडी जिले के किस तहसील में है? तो यह चचियोट तहसील में है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का जो दर्जा था वो कब प्राप्त हुआ था? वो पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ये अठारहवीं स्टेट बनी थी जब इसको पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था हिमाचल प्रदेश को। अगले प्रश्न में चलते हैं। तिब्बती धर्मगुरु दलाई लामा धर्मशाला कब आए थे? तो ये उन्नीस सौ उनसठ में आए थे। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
अगले प्रश्न में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर प्रदेश का पहला ज्योतिर्लिंग स्थापित किया जा रहा है जिसमें एक साथ बारह ज्योतिर्लिंगों के प्रतिरूपों के दर्शन होंगे? तो मंडी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर का क्वेश्चन भी है ये, एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर प्रदेश का पहला ज्योतिर्लिंग स्थापित किया जा रहा है जिसमें एक साथ बारह ज्योतिर्लिंगों के प्रतिरूपों के दर्शन होंगे। अगले प्रश्न में चलते हैं। निम्न में से कौन सी झील चंबा जिले से अवस्थित है? तो ये आपको पता है गड़ासरू झील जो है वो आपकी चंबा डिस्ट्रिक्ट से, चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। डल झील आपकी कांगड़ा में है, करेरी कांगड़ा में है, चंद्रताल झील लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन जो है वो हिमाचल प्रदेश में सरकारी भेड़ प्रजनन केंद्र के संदर्भ में सही है? तो आपको पता है सरोल, ताल, ज्योरी और कड़छम में, कड़छम में सरकारी भेड़ प्रजनन केंद्र जो है वो स्थित है। ये आपने नोट डाउन कर लेना है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला में वाइस रीगल लॉज बनाने का विचार किस अंग्रेज अधिकारी द्वारा दिया गया था? तो लॉर्ड लिटन द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश किस वर्ष में पार्ट सी राज्य बना था? तो नन ऑफ these इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। 1951 में हिमाचल प्रदेश तो पार्ट सी का राज्य बना था। अगले प्रश्न में चलते हैं। चंद्रकूप झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो आपको पता है चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। चंबा में और कौन कौन सी झीलें हैं? खजियार झील होगी, मणिमहेश झील होगी, गड़ासू झील होगी, महाकाली झील होगी, लामा झील होगी। ये पांच प्रमुख झीलें हैं। चंद्रकूप झील जो है वो भी आपकी चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। मारकंडा नदी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बहती है? तो डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में बहती है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। मुकीला हिमनद जो है ग्लेशियर को हिमनद भी कहा जाता है, हिमाचल प्रदेश की किस घाटी में स्थित है? तो ये बागा घाटी में है, डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। अगले प्रश्न में चलते हैं। बुंडा उत्सव निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये परशुराम से संबंधित है। बारह वर्षों बाद, बारह वर्षों बाद बनाया जाता है बुंडा उत्सव। अगले प्रश्न में चलते हैं। बिलासपुर के नलवाड़ी उत्सव का विचार निम्न में से किसके द्वारा प्रकट किया गया था? तो डब्ल्यू गोल्डस्टीन द्वारा नलवाड़ी मेला का, नलवाड़ी उत्सव का विचार दिया गया था और इसे पशुओं का मेला भी कहा जाता है। डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में लगता है, पता है आपको। अगले प्रश्न में चलते हैं। बैजनाथ को प्रारंभिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो नन ऑफ these इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। बैजनाथ को किरग्राम के नाम से जाना जाता था, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं। मंडी के नए शहर की स्थापना किसने की थी? तो राजा जबर सेन ने की थी। मांगू एक प्रसिद्ध चित्रकार था, हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित था? तो वो डिस्ट्रिक्ट चंबा से संबंधित था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उसके बाद बात करते हैं कांगड़ा जिला कब बना था? तो कांगड़ा जिला आपको पता है ये एक सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को बना था। हिमाचल प्रदेश में प्रथम सेना प्रमुख कौन थे? तो वो जनरल वी एन शर्मा जो थे वो हिमाचल प्रदेश में हिमाचल प्रदेश के हिमाचल प्रदेश में प्रथम सेना प्रमुख से हिमाचल हिमाचल प्रदेश से ये प्रथम सेना प्रमुख थे जनरल वी एन शर्मा।
अगले प्रश्न में चलते हैं, निम्नलिखित में से किस नदी का आयतन सबसे अधिक है? तो मैंने डिस्कस किया है, तो जल घनत्व के अनुसार सबसे ज़्यादा बड़ी जो नदी है वो चिनाब नदी है। चंद्र और बागा नदियाँ जो है वो तांडी नामक स्थान पर मिलती हैं, उसके बाद वो चिनाब चिनाब कहलाती है। ऐसा माना जाता है कि द्रौपदी द्रौपदी का जो दाह संस्कार हुआ था वो भी आपका तांडी नामक स्थान पर हुआ था, लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है तांडी, ये आपने याद रखना है। अगला है हिमालय हिमाचल हिमालयन पोलेंड्री नामक किताब का लेखक कौन है? डी एन मजूमदार है, ये आपने करेक्ट कर लेना है। यहाँ पर हिमाचल नहीं होगा, यहाँ पर हिमालयन पोलेंडरी होगा। डी एन मजूमदार ने ये पुस्तक लिखी है। हिमाचल प्रदेश का जो सबसे लंबा पुल है वो कौन सा है? वो यमुना पुल है, पोंटा साहिब डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, निम्न में से किस जिले में अदरक का सर्वाधिक उत्पादन होता है? डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में होता है। 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले की साक्षरता दर सबसे कम है? तो चंबा की सबसे कम है, हमीरपुर की सबसे ज़्यादा है, ये आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के प्रदेश के मुख्य सचिव कौन है? तो नन ऑफ these इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। श्री प्रमोद सक्सेना जो है वो हिमाचल प्रदेश के प्रेजेंट में मुख्य सचिव हैं। अगले प्रश्न में चलते हैं, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के मुख्य गवर्नर कौन है? अभी डिस्कस किया, राजे श्री विश्वनाथ सॉरी श्री शिव प्रताप शुक्ल जी जो हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, वो हिमाचल प्रदेश के प्रेजेंट में गवर्नर हैं। अगले प्रश्न में चलते हैं, हिमाचल प्रदेश का प्रथम कॉमेडी सीरियल कौन सा है? तो आपको पता है हिमाचल प्रदेश का जो प्रथम कॉमेडी सीरियल है वो आपका चंदू नंदू है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़ी चित्रकला नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो किशोरी लाल वैद्य ने लिखी है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन आर्किटेक्ट ऑफ हिमाचल के नाम से जाना जाता है? तो डॉक्टर यशवंत सिंह परमार को आर्किटेक्ट ऑफ हिमाचल के नाम से जाना जाता है। ये हिमाचल प्रदेश के प्रथम प्रथम चीफ मिनिस्टर थे, प्रथम मुख्यमंत्री थे, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से ये बिलोंग करते थे। अगले प्रश्न में चलते हैं, उन्नीस सौ अड़तालीस में सुकेत सत्याग्रह का जो नेतृत्व था वो किसने किया था? वो पंडित पद्म देव ने किया था। हिमाचल प्रदेश का कौन सा स्थान एशिया के आड़ू के कटोरे के रूप में जाना जाता है? तो राजगढ़ जो है, राजगढ़ जो है उसे एशिया के आड़ू के कटोरे के रूप में जाना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी इस बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला म्युनिसिपल कमेटी की स्थापना जो थी वो किस वर्ष हुई थी? वो 1851 में हुई थी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, हिमाचल प्रदेश विधानसभा के सत्रहवें अध्यक्ष कौन है? तो सत्रहवें जो अध्यक्ष थे वो विपिन सिंह परमार थे। अठारहवें अठारहवें जो अध्यक्ष हैं ये आपने याद रखना है वो श्री कुलदीप सिंह पठानिया हैं। कौन है? कुलदीप पठानिया जो हैं, कुलदीप सिंह पठानिया जो है वो अठारहवें विधानसभा के अध्यक्ष हैं। अगले प्रश्न में चलते हैं, हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री एक बीघा योजना का शुभारंभ किस वर्ष किया गया था? इक्कीस मई 2020 को किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अटल टनल किस पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आती है? तो ये पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आती है।
ये इसका उद्घाटन जो था वो कब किया गया था प्रधानमंत्री द्वारा? तो तीन अक्टूबर, ये आपने याद रखना है, तीन अक्टूबर 2020 को, तीन अक्टूबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा अटल टनल जो है उसका उद्घाटन किया गया था। अगले प्रश्न में चलते हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम को सही तरीके से कार्यान्वित करने के लिए किस जिले को राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? तो आज डिस्ट्रिक्ट शिमला को मिला था, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, मंडी। अगले प्रश्न में चलते हैं, ब्रजेश्वरी धाम मकर संक्रांति मेले को राज्य स्तरीय घोषित किया गया, ये कहाँ मनाया गया? तो ये आपका पता है, ब्रजेश्वरी माता मंदिर जो है, ब्रजेश्वरी धाम जो है कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, कुफरी निम्न में से किसके नज़दीक है? तो कुफरी आपकी शिमला के नज़दीक है। केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र जो है, सेंट्रल पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो भी आपका कुफरी कुफरी में है, डिस्ट्रिक्ट शिमला में है। अगले प्रश्न में चलते हैं, विश्व में सबसे पुराने लोकतंत्र के नाम से प्रसिद्ध मलाना नामक स्थान किस जिले में स्थित है? तो ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। अगले प्रश्न में चलते हैं, चोलंग चोटी जो है वो आपकी किस जिले में स्थित है? तो आपको पता है ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में नलवाड़ी मेला किस महीने मनाया जाता है? ये मार्च के महीने में मनाया जाता है। इसे पशुओं का मेला भी कहा जाता है। डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने ये शुरू किया था, कब किया था? 1889 में। ये भी आपने नोट डाउन कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, झांझर किस जिले का प्रसिद्ध नृत्य है? तो ये चंबा चंबा डिस्ट्रिक्ट का है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने हिमाचल प्रदेश जीके के top hundred plus hundred plus question, आज मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो थे वो प्रीवियस ईयर के एग्ज़ाम में पूछे गए थे, उनको हमने इस वीडियो में डिस्कस किया, जो आपको आने वाले exam H P U B Ed entrance 2023 के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। इन क्वेश्चंस को हमने थोड़ा डिटेल में भी डिस्कस किया ताकि अगर यहाँ से डेप्थ में डिस्कस किया, अगर यहाँ से कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्पफुल साबित, काफ़ी हेल्प मिलेगी इन क्वेश्चन से। तो फ्रेंड्स अगर आप H P U B Ed entrance 2023 की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्ले लिस्ट बनाई है, जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको H P U B Ed entrance के रिलेटेड 85 प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको वहां देखने को मिलेंगी। National commission and committees on education, teaching aptitude and attitude, H P G K, Hindi, English, math, reasoning, सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको वहां देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। Instagram आईडी का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर जाकर मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तो थैंक यू फ्रेंड्स.